जय हिंद दोस्तों, हम कंप्यूटर का सेकंड चैप्टर पढ़ रहे थे। सेकंड चैप्टर का हम पार्ट वन पढ़ चुके हैं। पार्ट वन में मैंने आपको कंप्यूटर की जो पीढ़ियाँ हैं वहाँ तक मैंने पढ़ा दिया है, कंप्यूटर की पांचों पीढ़ियाँ, ठीक है। आज हम इससे आगे के टॉपिक पढ़ेंगे, यानी कि जो नेक्स्ट पीढ़ी के कंप्यूटर है, नेक्स्ट जनरेशन कंप्यूटर, यहाँ से हम प्रारंभ करेंगे। चैप्टर सेकंड का नाम था हमारा कंप्यूटर का उद्भव और विकास, ठीक है। पहला चैप्टर कंप्लीट पढ़ा चुका हूँ, आज इस वीडियो में आपका सेकंड चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। देखिए नेक्स्ट पीढ़ी के कंप्यूटर की बात करते हैं। पांचवी पीढ़ी तक हो गए थे अब, अब उससे आगे पांचवी के बाद यानी कि अगली पीढ़ी के जो कंप्यूटर होंगे आगे आने वाले समय में होंगे नेक्स्ट जनरेशन कंप्यूटर। इसमें किन किन कंप्यूटर को रखा है? नैनो कंप्यूटर को इसमें रखा है, नेक्स्ट जनरेशन जो कंप्यूटर उसमें क्वांटम कंप्यूटर को रखा है, डीएनए कंप्यूटर को रखा है और केमिकल कंप्यूटर। इस प्रकार के कंप्यूटर नेक्स्ट जनरेशन में आने वाले हैं, जिनका में बहुत फास्ट काम किया जाएगा, यानी इनकी गति बहुत तीव्र होगी और केमिकल बेस्ड भी होंगे, डीएनए बेस्ड भी होंगे, है ना, क्वांटम, इस प्रकार से नैनो। तो इनका नाम याद रखिएगा कि नेक्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर कौन कौन से हैं। तो अब बताएंगे नैनो कंप्यूटर, क्वांटम, डीएनए और केमिकल कंप्यूटर, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, कार्य पद्धति के आधार पर जो वर्गीकरण है उनको समझते हैं, कौन-कौन से कंप्यूटर इसमें आएंगे। Class, classification on working technology, यानी कि जो वर्क है उसके आधार पर कंप्यूटर को किन किन भागों में बांटा गया, कार्य पद्धति के आधार पर वर्गीकरण। कार्य पद्धति के आधार पर इनको हम तीन प्रकार में बांटते हैं, तीन भागों में बांट के पढ़ेंगे। पहला आ जाता है हमारा एनालॉग कंप्यूटर, ठीक है, दूसरा आ जाएगा डिजिटल कंप्यूटर और तीसरा आ जाएगा हाइब्रिड कंप्यूटर। ये कैसे है? कार्य पद्धति के आधार पर इनके प्रकार तीन मिलते हैं हमें, एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और हाइब्रिड कंप्यूटर। अब एक एक करके इनके बारे में संक्षिप्त में जानकारी ले लेते हैं, जहाँ से परीक्षा में प्रश्न आएगा तो आप बना पाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है दोस्तों? जैसे आपने आपकी जो घड़ी देखते हैं उसमें जिस प्रकार से जो कांटे दिखते हैं ना, उसमें समय बताता है ना, इसी प्रकार से वाहन में जो गाड़ी होती है उसमें मीटर में आप देखते हैं कि उस पर एक लाइनिंग रहती है ना, वन टू थ्री, इसको आप ऐसे काउंट करते हैं, तो वो हमारे एनालॉग कंप्यूटर के ही प्रकार है। जैसे कि समय के साथ लगातार परिवर्तित होने वाली भौतिक राशियों को एनालॉग राशि कहते हैं। समय के साथ जो भौतिक राशि परिवर्तित होती है उन्हें ही एनालॉग राशि कहते हैं। एनालॉग जो कंप्यूटर होते हैं इनकी गति अत्यंत धीमी होती है। एनालॉग कंप्यूटर की गति कैसी होती है? अत्यंत धीमी होती है। जैसे कि एनालॉग कंप्यूटर में आप बात करें, साधारण जो घड़ी आपने देखी होगी, साधारण घड़ी की बात करें ना, वाहन का गति मीटर, जब आप बाइक चलाते होंगे तो उसमें जो आ, रेस का जो मीटर होता है उसमें देखते होंगे आप एनालॉग है ना, जो कांटे इस करके बने होते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बताऊँ इस प्रकार से ना, ऐसे लाइनिंग टाइप सी रहती है, वो हमारे एनालॉग कंप्यूटर के अंदर आएंगे। इसकी गति कैसी होती है? अत्यंत धीमी होती है। अब दूसरा आता है हमारा डिजिटल कंप्यूटर।
डिजिटल कंप्यूटर देखिए इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक संकेतों पर चलते हैं। डिजिटल जो कंप्यूटर होते हैं वो किस पर चलते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक संकेत है इस पर चलते हैं। इसमें गणना करने के लिए डिजिटल कंप्यूटर में द्विआधारी जो संख्या पद्धति है ज़ीरो या वन का प्रयोग इसमें किया जाता है, ठीक है। डिजिटल कंप्यूटर में आप देखते हैं कि डिजिटल इसमें अंक लिखे होते हैं ना, इसका देखिए जीरो वन का प्रयोग किया जाता है इसमें द्विआधारी जो अंक पद्धति है। डिजिटल कंप्यूटर की गति तीव्र होती है और वर्तमान में सबसे ज़्यादा प्रचलन डिजिटल कंप्यूटर का ही है, इनको याद रखिएगा, ठीक है। तीसरा है हमारा हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होगा, नाम से क्लियर, हाइब्रिड यानी जिसमें एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर दोनों को शामिल कर दिया जाएगा तो वो हमारा हाइब्रिड हो जाएगा, है ना। हाइब्रिड आपने बहुत नाम सुना होगा। ये डिजिटल और एनालॉग कंप्यूटर का ही मिश्रित रूप है। कौन? हाइब्रिड कंप्यूटर। इसमें डिजिटल और एनालॉग दोनों का ही जो कंबाइन है वो होता है। गणना और प्रोसेसिंग के लिए डिजिटल रूप का उपयोग किया जाता है। देखिए हाइब्रिड कंप्यूटर में जो गणना होती है, कैलकुलेशन और प्रोसेसिंग, इसमें तो डिजिटल रूप का प्रयोग किया जाता है, लेकिन इनपुट आउटपुट में एनालॉग संकेतों का प्रयोग किया जाता है। किसमें? इनपुट आउटपुट में। बात क्लियर है? हाइब्रिड में याद रखेंगे इसमें डिजिटल और एनालॉग दोनों का उपयोग किया जाता है। इसमें कैलकुलेशन और प्रोसेसिंग में डिजिटल का प्रयोग किया जाता है और इनपुट आउटपुट में एनालॉग संकेतों का प्रयोग किया जाता है। इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए आकार और कार्य के आधार पर अब वर्गीकरण देख लेते हैं कंप्यूटरों को। आकार और कार्य के आधार पर इसका वर्गीकरण समझते हैं। Classification based on size and work, ठीक है। इसमें जाता है हमारा एक main frame computer, mini computer, micro computer और सुपर कंप्यूटर, है ना। आकार और कार्य के आधार पर इनको हमने चार भागों में बांट लिया, मेन फ्रेम, मिनी, माइक्रो और सुपर कंप्यूटर। अब इनके एक एक करके इनकी प्रॉपर्टीज़ जान लीजिए ताकि प्रश्न आए परीक्षा में तो आप बना पाएँ। सबसे पहले बात करते हैं मेन फ्रेम कंप्यूटर की, ठीक है। मेन फ्रेम कंप्यूटर, देखिए मेन फ्रेम से ही क्लियर है मेन फ्रेम कंप्यूटर क्या होता है। आ, सबसे पहले मैं आपको इसमें बता दूं कि एक मेन कंप्यूटर होता है, ठीक है, जिसमें डेटा और प्रोसेसर सारे उसमें होते हैं और उससे जुड़े हुए डम टर्मिनल होते हैं छोटे-छोटे, है ना। तो वो सारे हमारे क्या कहलाते हैं, मेन फ्रेम कंप्यूटर कहलाते हैं। देखिए इसमें मुख्य कंप्यूटर एक केंद्रीय स्थान पर रखा जाता है। जो मुख्य कंप्यूटर होगा वो तो एक केंद्रीय स्थान पर रखा जाएगा सेंट्रल में, जो सभी डेटा और इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है, है ना, जिसमें डेटा और इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है। जो यूज़र है यानी कि हम आप हैं, डम टर्मिनल, है ना, डम टर्मिनल के माध्यम से मेन फ्रेम कंप्यूटर से जुड़ता है। यूज़र है, है ना, मानव है, वो डम टर्मिनल के माध्यम से क्या होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर से जुड़ता है तथा केंद्रीय डेटाबेस और प्रोसेसिंग क्षमता का उपयोग करता है। जैसे डम टर्मिनल से जोड़कर जो सेंट्रल डेटाबेस है और प्रोसेसिंग क्षमता है जिससे डम टर्मिनल जुड़े हुए हैं, उनका उपयोग कौन यूज़र करता है।
मेन फ्रेम कंप्यूटर आकार में काफ़ी बड़े होते हैं। परीक्षा में प्रश्न आए कि आकार में कैसे होते हैं, काफ़ी बड़े होते हैं। इसमें डाटा स्टोरेज क्षमता अधिक होती है, इसमें अधिक डाटा स्टोर कर सकते हैं। डाटा प्रोसेस की गति भी तीव्र होती है, ठीक है। मल्टी यूज़र होते हैं, यानी एक साथ कई सारे यूज़र इस पर काम कर सकते हैं। टाइम शेयरिंग होता है, टाइम को अलग अलग पार्टों में बांटकर कार्य किया जा सकता है। मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी एक साथ कई प्रोग्राम इस पर चलाए जा सकते हैं। ये इसकी क्या है, मेन फ्रेम कंप्यूटर की विशेषता है। आकार में बड़े होंगे, डेटा स्टोरेज क्षमता अधिक होगी, डेटा प्रोसेस की गति तीव्र, मल्टी यूज़र होंगे, time sharing, multi programming operating system. जैसे कि यहाँ पे डायग्राम में समझने की कोशिश करिए, ये आपका मेन कंप्यूटर हो गया, ठीक है, कंप्यूटर सीपीयू हो गया, और ये टैप ड्राइव ड्राइव डिवाइस है, ये डिस्क ड्राइव, ठीक है, ये पूरा एक मेन कंप्यूटर है। इससे जुड़े हुए कैसे होते हैं, डम टर्मिनल है ना, एक दो तीन इस प्रकार से है ना, ये डम टर्मिनल है। तो यहाँ पर क्या एक यूज़र, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, यानी अलग अलग यूज़र इस मेन कंप्यूटर से ही जोड़कर कैसे कार्य एक साथ कार्य कर सकते हैं। ये वाला डम टर्मिनल कार्य करेगा तो इसी का जो डेटा और इंस्ट्रक्शन इसमें जो स्टोर होगा उसका यूज़ करेगा, चाहे यहाँ पे करे कोई यूज़र, यहाँ पे, यहाँ पे, ये डम टर्मिनल है ना। तो केंद्र में एक मेन कंप्यूटर है वो होता है, उसे ही मेन फ्रेम कंप्यूटर कहते हैं, ठीक है। मेन फ्रेम नाम से क्लियर, मैन और फ्रेम, ठीक है, इसकी विशेषता मैंने आपको बता दी यहाँ पर। अब हम आगे बढ़ते हैं, मिनी कंप्यूटर पे आ जाते हैं, ठीक है। मेन फ्रेम कंप्यूटर हो गया, मिनी कंप्यूटर। इसका आविष्कार की बात करें तो उन्नीस सौ पैंसठ में डीईसी, डीईसी क्या है, डिजिटल इक्विपमेंट कॉरपोरेशन नामक कंपनी ने मिनी कंप्यूटर का विकास किया। किसने? एक क्वेश्चन आता है परीक्षा में, मिनी कंप्यूटर का विकास कौन सी कंपनी ने किया? डीईसी, इसका फुल फॉर्म है डिजिटल इक्विपमेंट कॉरपोरेशन नामक कंपनी ने मिनी कंप्यूटर का विकास किया। आकार में मेन फ्रेम कंप्यूटर से कैसे होते हैं? छोटे होते हैं। अभी मैंने मेन फ्रेम जो कंप्यूटर देखे, मिनी कंप्यूटर उससे छोटे होंगे, लेकिन माइक्रो कंप्यूटर से कैसे होते हैं? बड़े। माइक्रो कंप्यूटर इसके बाद पढ़ेंगे। माइक्रो कंप्यूटर से तो मिनी कंप्यूटर बड़ा होगा, लेकिन मेन फ्रेम जो कंप्यूटर है उससे इसका आकार छोटा होगा, ठीक है। मिनी कंप्यूटर में अधिक माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया जाता है। देखिए जो मिनी कंप्यूटर है इसमें अधिक माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। इसकी जो स्टोरेज क्षमता है, संग्रहण क्षमता है, है ना, आ, वो अधिक होती है, गति अधिक होती है, और इसका साझा यानी एक साथ कई लोग इसको उपयोग कर सकते हैं मिनी कंप्यूटर को, ठीक है। इसकी विशेषता हो गई। इसका उपयोग कहाँ पे होता है? इसका उपयोग होगा यात्री आरक्षण में, यानी कि जो रिजर्वेशन है, बड़े ऑफिसों में, कंपनी में, अनुसंधान यानी रिसर्च वगैरह इत्यादि में मिनी कंप्यूटर का उपयोग होता है। सबसे मेन इसमें क्या है कि इसका विकास कौन सी कंपनी ने किया? डीईसी ने किया, ठीक है। आकार मेन फ्रेम से छोटा होगा जबकि माइक्रो कंप्यूटर से बड़ा होगा।
इसमें अधिक माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है। संग्रहण क्षमता जिसमें अधिक होती है, गति भी अधिक होती है और साझा इसका उपयोग किया जा सकता है। उपयोग रिजर्वेशन, बड़े ऑफिस, कंपनी इत्यादि में इसका उपयोग किया जाता है मिनी कंप्यूटर का। अब हम माइक्रो कंप्यूटर पर जाते हैं। माइक्रो कंप्यूटर का आकार कैसा होगा? मिनी से थोड़ा सा देखिए माइक्रो कंप्यूटर मिनी कंप्यूटर से भी और छोटा होगा। देखिए नाम से क्लियर है, मिनी माइक्रो, माइक्रो और छोटा होता है, ठीक है। विकास की बात करें तो 1970 में आईबीएम कंपनी, आईबीएम कंपनी के द्वारा माइक्रो कंप्यूटर का विकास हुआ। तो नाम याद रखिएगा, मिनी कंप्यूटर का विकास डीईसी कंपनी के द्वारा हुआ था और माइक्रो कंप्यूटर का विकास आईबीएम कंपनी के द्वारा किया गया था। सीपीयू में माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है। देखिए माइक्रो जो कंप्यूटर है उसके जो सीपीयू होता है इसमें माइक्रो प्रोसेसर यानी कि बहुत छोटे आकार के प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है, जिससे कि इसका आकार काफ़ी छोटा होता है। माइक्रो प्रोसेसर में देखिए वी एल एस आई एक प्रोसेसर है, यू एल एस आई, ठीक है, से माइक्रो प्रोसेसर के आकार में काफ़ी कमी आई, यानी कि वी एल एस आई और यू एल एस आई जो माइक्रो प्रोसेसर है काफ़ी छोटे आकार के होने से जो माइक्रो कंप्यूटर है उसके आकार में बहुत ज़्यादा कमी आई, ठीक है। और इसकी क्षमता कई गुना बढ़ गई। जो पहले कंप्यूटर थे मिनी, ठीक है, या मेन फ्रेम, इससे भी इसकी क्षमता कई गुना अधिक बढ़ गई माइक्रो कंप्यूटर की। इसका उपयोग मल्टीमीडिया में होने लगा, है ना, एक साथ कई कार्य इसमें होने लगे, म्यूज़िक, ऑडियो सब कुछ इसके अंदर होने लगा। इंटरनेट का जब विकास हुआ तो इंटरनेट के विकास ने माइक्रो कंप्यूटर की उपयोगिता को हर घर में, इसमें हर घर में ला दिया या बहुत बड़े क्षेत्र पर इसमें क्रांति आ गई। किससे? इंटरनेट के विकास से। जैसे कि माइक्रो कंप्यूटर का हम रूप देखें, आज जो डेस्कटॉप कंप्यूटर है लगभग आजकल हर एक घर तक पहुंच गया है ना, बाकी अभी बहुत सारे घर तक नहीं, लेकिन ऐसा कहा जाता है हर एक घर तक जो जिसको थोड़ा बहुत भी वर्क है वो कंप्यूटर का उपयोग करता है, इसके घर में कंप्यूटर होगा। Desktop computer, personal computer, laptop वगैरह है ना, लैपटॉप, पर्सनल कंप्यूटर को आप और भी कई फॉर्म में ले सकते हैं, और लैपटॉप है ना, नोटबुक, लैपटॉप, टैबलेट, स्मार्टफोन, ये सारे कैसे माइक्रो कंप्यूटर का ही है। आजकल हम देखते हैं कि स्मार्टफोन से ही सारे कार्य किए जाते हैं, है ना, क्योंकि माइक्रो प्रोसेसर का ही कमाल है कि इतने छोटे आकार में कंप्यूटर हमारे आ गए। आजकल जो पहले आप कंप्यूटर उपयोग करते थे वो आज सारा स्मार्टफोन से सारा वर्क कर सकते हैं। इसीलिए क्या हो गया, जब स्मार्टफोन छोटा आकार का कंफर्टेबल हो गया तो कहीं पर भी पॉकेट में रख के कहीं पर भी हम बैठे हैं तो उससे हम कॉलिंग तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ ऑनलाइन बहुत सारा वर्क भी आजकल हो रहा है। तो इससे क्या हो गया, जो डेस्कटॉप थे, लैपटॉप, उनकी बिक्री में कहीं ना कहीं कमी भी आ गई। तो पॉइंट की बात यहाँ पे क्या है, माइक्रो प्रोसेसर जो माइक्रो कंप्यूटर है उसका विकास आईबीएम कंपनी ने किया है, है ना। इसमें सीपीयू में कई सारे माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किए गए, जैसे कि वीएलएसआई और यूएलएसआई।
जिसके उपयोग से क्या हो गया, माइक्रो कंप्यूटर का आकार में बहुत ज़्यादा कमी आ गई, है ना। इससे क्षमता बढ़ गई, मल्टीमीडिया में उपयोग होने लगा और इंटरनेट के विकास ने तो इसका उपयोगिता हर जगह बढ़ा दी, ठीक है। तो ये इसके माइक्रो कंप्यूटर के रूप ही है, ठीक है। चलिए पर्सनल कंप्यूटर की हम बात कर लेते हैं। पर्सनल कंप्यूटर इसको पीसी भी कह, कहा जाता है। पीसी यानी प्रियंका चोपड़ा मत समझिएगा। देखिए दोस्तों, ऐसा होता है प्रियंका चोपड़ा का नाम लिया और लाइट चली गई, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है जब प्रॉपर हमारे पास एक सेटअप नहीं है और इसके बावजूद भी पढ़ाना हो तो कोई बात नहीं, मेहनत लगती है। लेकिन देखिए मैं चाहता हूँ कि वीडियो क्वालिटी अच्छी होगी जिससे आपको बेहतर दिखाई देगा, लेकिन आप थोड़ा सा आप एडजस्ट करिएगा, कंटेंट पे फोकस रखेंगे तो आपको वीडियो क्वालिटी मैटर नहीं करेगी। लाइट चली गई है, अभी मैं मोबाइल की जो फ्लैश लाइट है उससे ही वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। हम यहाँ पर बात कर रहे थे कि पर्सनल कंप्यूटर पीसी है, जिसको पर्सनल कंप्यूटर भी कहा जाता है। प्रियंका चोपड़ा का नाम अब नहीं लेंगे क्योंकि लाइट चली जाती है, ठीक है। देखिए पर्सनल कंप्यूटर, इस पर एक बार में एक ही व्यक्ति यानी सिंगल यूज़र कार्य कर सकता है। पर्सनल का मतलब ही वही है ना, पर्सनल व्यक्ति ही कार्य कर सके। तो पर्सनल कंप्यूटर पर एक बार में एक ही व्यक्ति सिंगल यूज़र ही कार्य कर सकता है। जैसे कि डेस्कटॉप हो गया, डेस्कटॉप कंप्यूटर है ना, इसे डेस्कटॉप कंप्यूटर भी कहा जाता है, जो आपके घर में रखा हुआ टेबल पर है ना, या फिर लैपटॉप को भी आप पर्सनल कंप्यूटर कह सकते हैं। इस पर एक बार में एक ही व्यक्ति कार्य कर सकता है। ये आकार में कैसे होते हैं, अत्यंत छोटा होता है और मल्टीटास्किंग की इसमें क्षमता होती है, यानी कई सारे कार्य एक साथ कर सकता है। जैसे कि आपने देखा होगा व्हाट्सएप भी चल रहा है, फेसबुक भी चल रही है, इंस्टा भी चल रहा है, यानी बहुत सारी चीज़ आपकी एक ही साथ चल रही है, वो मल्टीटास्किंग हो गई, ठीक है। उपयोग की बात करें तो लगभग घर, हर घर में, ऑफिस में, शिक्षा, मनोरंजन, हर एक फील्ड में पर्सनल कंप्यूटर उपयोग किए जाने लगा है। यहाँ पर छोटा सा एक डायग्राम बनाने की कोशिश की है, सुंदर सा सीपीयू है, मॉनिटर है, कीबोर्ड है, माउस है, ठीक है। ये हमारा पर्सनल कंप्यूटर, बाकी लैपटॉप वगैरह, मोबाइल सारे पर्सनल कंप्यूटर में आ जाएंगे। इस पर सिंगल व्यक्ति एक बार में कार्य करता है। अब हम आगे बात कर लेते हैं एम्बेडेड कंप्यूटर। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए इनको भी थोड़ा सा समझ लीजिए। मैं आपको सारे टॉपिक कवर करा रहा हूँ जिससे आपको अलग से पढ़ने की आवश्यकता ना हो। एम्बेडेड कंप्यूटर क्या होता है? एम्बेडेड नाम से क्लियर है, यानी एम्बेडेड यानी किसी पर्टिकुलर टास्क को करने के लिए उपयोग किया जाता है, उसे एम्बेडेड कंप्यूटर कहा जाता है। जैसे कि किसी उपकरण जैसे television, washing machine, microwave, car आदि से जुड़ा छोटा कंप्यूटर है ना, जिसे किसी विशेष कार्य के लिए तैयार किया जाता है। जैसे कि आजकल देखते हैं कि आ, हर एक चीज़ डिजिटल हो गई, आजकल एंड्रॉयड टीवी आ गई है घर में, वॉशिंग मशीन में भी कुछ देखिए फंक्शन होते हैं, माइक्रोवेव में है ना, कार, इनमें क्या होता है, एक छोटा कंप्यूटर इनबिल्ड होता है। इनबिल्ड को ही एम्बेडेड कहा गया है, एम्बेडेड कंप्यूटर जो किसी एक विशेष पर्टिकुलर कार्य के लिए तैयार किया जाता है। समझ गए? एम्बेडेड कंप्यूटर यानी कि जो विशेष पर्टिकुलर कार्य के लिए तैयार किया जाएगा उसे एम्बेडेड कंप्यूटर कहा जाता है। इतनी जानकारी आपके लिए सफिशिएंट है। अब वर्क स्टेशन की बात कर लेते हैं। वर्क स्टेशन कंप्यूटर, वर्क स्टेशन कंप्यूटर क्या है? एक शक्तिशाली पीसी है, है ना। वर्क स्टेशन कंप्यूटर पीसी यानी पर्सनल कंप्यूटर जो अधिक प्रोसेसिंग क्षमता रखता है, ठीक है, अधिक प्रोसेसिंग क्षमता, विशाल स्टोरेज रखता है और बेहतर डिस्प्ले को ध्यान में रखकर बनाया जाता है। इसकी डिस्प्ले बहुत बेहतर होती है, इन सबको ध्यान में रखकर वर्क स्टेशन कंप्यूटर बनाया जाता है। इस पर एक बार में एक ही व्यक्ति कार्य कर सकता है, ठीक है। वर्क स्टेशन की बात करें, उपयोग इसका वैज्ञानिक क्षेत्र में होता है, इंजीनियरिंग क्षेत्र में होता है, भवन निर्माण आदि में। वर्क स्टेशन की बात समझ गए, कंप्यूटर ही है, बहुत शक्तिशाली है, इसमें अधिक प्रोसेसिंग क्षमता का उपयोग होता है, इसकी स्टोरेज क्षमता अधिक होती है और बेहतर डिस्प्ले को ध्यान में रखकर ये बनाया जाता है, ठीक है। लाइट आ गई, बोलिए श्री हरि की जय हो। लेकिन बीच बीच में थोड़ा सा हमें मनोरंजन भी ज़रूरी है, ठीक है। बाकी हमें बहुत ज़्यादा ऐसे सीरियस होकर नहीं पढ़ना है, बाकी सीरियस होने की आवश्यकता नहीं है, पॉइंट पर फोकस रखिएगा, ठीक है। वर्क स्टेशन कंप्यूटर के बारे में हमने पढ़ लिया, अब आगे बढ़े। चलिए अब सुपर कंप्यूटर पे आ जाते हैं। सुपर कंप्यूटर क्या होगा? देखिए, अत्यधिक तीव्र प्रोसेसिंग शक्ति और विशाल स्टोरेज क्षमता वाला कंप्यूटर हमारा क्या कहलाएगा? सुपर कंप्यूटर। इसमें तीव्र प्रोसेसिंग शक्ति होगी, यानी बहुत तेज़ी से कार्य करेगा, और विशाल भंडारण क्षमता, यानी कि इसमें मेमोरी बहुत ज़्यादा स्टोर कर सकते हैं। तो इस प्रकार के कंप्यूटर हमारे सुपर कंप्यूटर कहलाते हैं। इसका निर्माण उच्च क्षमता वाले हजारों प्रोसेसर को एक साथ समांतर क्रम में जोड़कर किया जाता है। सुपर कंप्यूटर निर्माण कैसे किया जाता है? उच्च क्षमता यानी कि हाई क्वालिटी वाले हजारों प्रोसेसर को एक साथ समानांतर क्रम में जोड़कर क्या किया जाता है? सुपर कंप्यूटर का निर्माण किया जाता है। देखिए, मल्टी प्रोसेसिंग और समांतर प्रोसेसिंग का उसमें उपयोग किया जाता है। मल्टी प्रोसेसिंग है ना, एक साथ कई सारे कार्य को प्रोसेस कर सकता है और समांतर एक साथ लेकर उनको प्रोसेस का करता है ना। मल्टी यूज़र भी कहा जाता है, इसलिए इसको मल्टी यूज़र है ना, सुपर कंप्यूटर को मल्टी यूज़र कंप्यूटर भी कहा जाता है, ठीक है। प्रोसेसिंग स्पीड की गणना सुपर कंप्यूटर में फ्लॉप्स, यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाता है, प्रोसेसिंग स्पीड सुपर कंप्यूटर में किस प्रकार से की जाती है? फ्लॉप्स में की जाती है, यानी फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन पर सेकेंड में, है ना। इसमें स्पीड की इसकी कैलकुलेशन फ्लॉप्स में की जाती है, फुल फॉर्म यहाँ पर लिखा ही है। अब आगे हम बात करते हैं, ये देखिए, विश्व के प्रथम सुपर कंप्यूटर के निर्माण का श्रेय किसको जाता है? देखिए, अमेरिका की एक कंपनी है जिसको विश्व के प्रथम सुपर कंप्यूटर का श्रेय जाता है, क्रे रिसर्च। कौन सी कंपनी है? क्रे रिसर्च कंपनी है। इसका नाम याद रखिएगा, अमेरिका की कंपनी है क्रे रिसर्च। इसको विश्व का प्रथम जो सुपर कंप्यूटर उसके निर्माण का श्रेय जाता है, जिसकी स्थापना किसने की थी? सिमियोर क्रे, ठीक है, सिमियोर क्रे ने की थी। क्रे रिसर्च जो कंपनी है इसकी स्थापना सिमियोर क्रे ने की थी, जिसको विश्व के प्रथम सुपर कंप्यूटर का श्रेय जाता है। देखिए, सुपर कंप्यूटर के जन्मदाता आप किसे कहेंगे? सिमियोर क्रे को ही कहेंगे, क्योंकि इन्होंने ही कंपनी बनाई थी।
इसका उपयोग वैज्ञानिक और तकनीकी क्षेत्र, अनुसंधान, डिज़ाइन इत्यादि में किया जाता है। देखिए दोस्तों, मैं की पॉइंट ऑलरेडी यहाँ पे इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपका एक भी पॉइंट ना छूटे और आपको सिर्फ वही चीज़ यहाँ पे बताई जाए जो आपके टॉपिक की है, आपके काम की, अननेसेसरी बातें बिल्कुल ना की जाए और कम से कम समय में आपको ज़्यादा कंटेंट दिया जाए, है ना। तो इसलिए मैं ऑलरेडी कुछ की पॉइंट यहाँ पे लिख लेता हूँ ताकि आपको समझाने में बहुत ईजी हो, ठीक है। मैं यहाँ बिना लिखे कुछ चीज़ें बताऊँगा तो हो सकता है आप थोड़े समय के बाद भूल जाएँ, लेकिन जब आपके सामने लिखा है, ठीक है, इसके बाद मैं बोल रहा हूँ, उसको और सरल भाषा में समझा रहा हूँ, तो आपको आसानी से याद रहेगा, ठीक है, और कम से कम समय में, ठीक है, एक एक पॉइंट आपका कोई भी पॉइंट नहीं छूटता है जो परीक्षा में पूछा जाए और यहाँ पे छूट जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता। भारत में सुपर कंप्यूटर की बात करें तो भारत में जो परम सीरीज़ के सुपर कंप्यूटर है, इसका निर्माण सी डेक सी डेक कंपनी है पुणे की, इसके द्वारा किया गया था। तो भारत में परम सीरीज़ के सुपर कंप्यूटर का निर्माण किसने किया, तो क्वेश्चन पूछा जाता है, परम सीरीज सुपर कंप्यूटर का निर्माण सी डेक नामक कंपनी ने जो पुणे में है इसने किया। सी डेक पुणे याद रखिए, परम सीरीज कंप्यूटर। परम जो एट हज़ार है सी डेक द्वारा विकसित पहला सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। तो परम आठ हज़ार जो कंप्यूटर है हमारा सुपर कंप्यूटर, वो सी डेक द्वारा विकसित पहला कैसा है, पहला सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। तो भारत में पहला सुपर कंप्यूटर परम एट हज़ार है, सी डेक द्वारा विकसित। निर्माण इसका उन्नीस सौ इक्यानवे में किए गए। सी डेक के निर्देशक थे उस समय डॉक्टर विजय भास्कर, इनके द्वारा डायरेक्टर, ठीक है। तो इतना याद रहेगा आपको। अब यहाँ पे देखिएगा, सी डेक द्वारा विकसित सबसे तेज कंप्यूटर की बात करें, सी डेक जो कंपनी है इसके द्वारा विकसित सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, तो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम पूछे तो आप बताएंगे परम युवा सेकंड। जो परम युवा सेकंड कंप्यूटर है वो सी डेक कंपनी द्वारा विकसित सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। और अनुपम सीरीज का जो सुपर कंप्यूटर है, कौन सा अनुपम सीरीज का सुपर कंप्यूटर का विकास किसने किया, बार्क मुंबई, ठीक है, बार्क मुंबई द्वारा अनुपम सीरीज सुपर कंप्यूटर का विकास किया गया है। याद रखिएगा एक एक पॉइंट, है ना। भारत के प्रथम सुपर कंप्यूटर फ्लोर साल्वर का विकास किसने किया, नाल बांगलुरु द्वारा, नाल बांगलुरु द्वारा उन्नीस सौ अस्सी में किया गया। भारत के प्रथम सुपर कंप्यूटर, ठीक है, भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर फ्लो साल्वर का विकास किसने किया, नाल बांगलुरु द्वारा उन्नीस सौ अस्सी में किया गया, ठीक है। बहुत ही डीप में मैं आपको कंप्यूटर पढ़ा रहा हूँ, इससे डीप कंप्यूटर नहीं पूछा जाएगा, बस प्रैक्टिस आपको करना है। विदाउट प्रैक्टिस हो सकता है आप गलतियाँ कर जाएं, लेकिन प्रैक्टिस के बाद आप गलतियाँ नहीं करेंगे। तो इसलिए Telegram Channel की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं वहाँ पे चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव प्रश्न डाल दूंगा, तो उनकी प्रैक्टिस आप करिएगा, ठीक है। और जो भी जितना कंटेंट हो पाएगा मैं उतना डाल दूंगा।
कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है सेकंड चैप्टर की, उसको जान लीजिएगा। आधुनिक कंप्यूटर का, आधुनिक जो कंप्यूटर विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज। इनका नाम आपने बहुत सुना होगा कि कंप्यूटर विज्ञान का जनक चार्ल्स बेबेज, कंप्यूटर का पिता भी कहते हैं चार्ल्स बेबेज को। बाइनरी जो प्रणाली है जीरो वन, इसका श्रेय किसको जाता है? डॉक्टर बान न्यूमैन। जीरो वन जो प्रणाली बाइनरी प्रणाली, इसका श्रेय डॉक्टर बान न्यूमैन को जाता है। ट्रांजिस्टर का आविष्कार किसने किया? जॉन बार्डीन, विलियम शाकले तथा वाल्टर ब्रेटन। दो चार बार नाम याद लेंगे तो याद हो जाएगा। ट्रांजिस्टर का आविष्कार जॉन बार्डीन, विलियम शाकले तथा वाल्टर ब्रेटन, इनने ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया था। आईसी का विकास की बात करें, आईसी के विकास जैक किल्बी तथा रॉबर्ट नोई, ठीक है, जैक किल्बी और रॉबर्ट नोई ने क्या किया था? आईसी का विकास किया था। सिलिकॉन वैली के नाम से प्रसिद्ध शहर कौन सा है भारत का? सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? सिलिकॉन वैली भारत का जो बेंगलुरु शहर है उसको कहा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सेकंड चैप्टर कंप्लीट होता है। इसमें जितना भी डीप में था सब कुछ मैंने आपको एक एक पॉइंट करके डिस्कस कर दिया है, है ना। अब आप इसकी प्रैक्टिस लगा लेना तो आपको सारे पॉइंट याद हो जाएंगे। देखिए क्या होता है, जब हम एक बार थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ लेते हैं तो ऑब्जेक्टिव से हमारे सारे डाउट क्लियर होते जाते हैं और माइंड में याद भी रहता है ना। कभी-कभी डायरेक्ट नाम याद नहीं रहता तो ऑब्जेक्टिव के जरिए आपको वो याद रह जाता है कि चार ऑप्शन में से अच्छा हमने पढ़ा था वहाँ पे ना, देख कर याद आ जाता है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, सभी लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Telegram Channel को जरूर ज्वाइन करिए क्योंकि जहाँ पर प्रैक्टिस सेट आपको मिलेंगे, ठीक है। और मैं इससे पहले गणित पढ़ा चुका हूँ, हिंदी पढ़ा चुका हूँ, उनके वीडियोज़ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है प्लेलिस्ट की, या चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर लीजिएगा। तो मध्यप्रदेश पटवारी के लिए आपको बहुत कुछ कंटेंट इस चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।